गुड इवनिंग बच्चों। देखो बच्चों, अपने कक्षा बारह में इतिहास का जो ग्यारहवा चैप्टर था अपने अठारह का आंदोलन और उसके व्याख्यान, मतलब अठारह की क्रांति की अपने चर्चा कर रहे थे और इस चैप्टर में अपने दो क्लास हो चुकी है। आज अपने थर्ड क्लास की चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भैया, अपने लास्ट जो चैप्टर था दसवां चैप्टर, इससे उठाया हुआ ये क्वेश्चन है कि जनजातीय क्षेत्रों में प्रवेश करने वाले बाहरी व्यक्ति को क्या कहा जाता था। मतलब जो आदिवासी लोग या जो जनजातियां रहती थी भैया, उनमें कोई बाहरी व्यक्ति आ जाता था, उसको वो लोग क्या कहकर पुकारते थे। आपको बताया हुआ है, ये क्वेश्चन अपने दो बार सीबीएसई बोर्ड में पूछा जा चुका है, तो हो सकता है ये राजस्थान बोर्ड में पूछा जा सके, इसलिए इस क्वेश्चन का कमेंट आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अब बात करते हैं भैया अपने चैप्टर की। देखो स्टार्ट करेंगे भैया अपने फिरंगी राज का आना और एक दुनिया का खात्मा। सबसे पहले तो भैया ये वर्ड जो है फिरंगी, ये क्या है? देखो फिरंगी जो है वो एक फारसी भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का है? फारसी भाषा का शब्द है। और इस शब्द का प्रयोग जो है वो एक प्रकार से किसी का हंसी मजाक बनाने के लिए किया जाता है। जैसे अपने भारतीय जो थे वो भारतीयों के द्वारा अंग्रेज जो थे उन अंग्रेजों को क्या कहकर पुकारा जाता था? फिरंगी कहकर पुकारा जाता था। हम भारतीय जो है वो अंग्रेजों को क्या कहते थे? फिरंगी कहते थे। ठीक है, तो ये फिरंगी जो है वो कैसी भाषा का शब्द है? फारसी भाषा का शब्द है और एक मजाकपूर्ण या किसी का मजाक बनाने के लिए इस शब्द का प्रयोग किया जाता था। अब टॉपिक सुनना भैया अपने, फिरंगी राज का आना और एक दुनिया का खात्मा। यहाँ पर फिरंगी राज का कहाँ पर आना भैया? लास्ट क्लास में अपने बात की थी कि जो अवध रियासत थी, इस अवध रियासत पर किसका अधिकार हो गया था? अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। अंग्रेजों ने अवध रियासत को हड़प लिया था। तो यहाँ पर बात हो गई फिरंगी राज का आना, वहां पर फिरंगी राज आ गया। एक दुनिया का खात्मा, कौन सी दुनिया भैया? अवध रियासत जो थी, उस अवध रियासत का स्वतंत्र अस्तित्व क्या हो गया? समाप्त हो गया, अर्थात अवध का खात्मा। अब देखो भैया यहाँ पर इस टॉपिक से संबंधित दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन तो यह आता है कि अवध में विद्रोह इतना व्यापक क्यों था कि किसान, तालुकदार और जमींदार सब उसमें शामिल हो गए। इस प्रकार का क्वेश्चन आता है। यही आंसर है, बस क्वेश्चन को घुमा देंगे लैंग्वेज को। या क्वेश्चन पूछ ले कि लॉर्ड डलहौजी की जो अधिग्रहण की नीति थी, उस अधिग्रहण की नीति ने अवध में किस प्रकार से असंतोष को जन्म दिया। इस प्रकार से ये क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन जो है उनका आंसर एक ही है, बस घुमा के आपसे ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, पहले ये क्वेश्चन आ चुके हैं। तो भैया अपने चर्चा करते हैं। देखो फिरंगी राज का आना और एक दुनिया का खात्मा। भैया लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अवध रियासत जो थी, इस अवध रियासत को क्या कर लिया था? हड़प लिया था कुशासन का आरोप लगाकर। और अवध का जो नवाब था भैया अपने वाजिद अली शाह, उस वाजिद अली शाह को लखनऊ से कहाँ भेज दिया? अपने कलकत्ता भेज दिया था। अब वहीं की अपने चर्चा करते हैं भैया। देखो आगे क्या हुआ। विलय ने राजकुमारों को, मतलब अवध का जब विलय हो गया ना ब्रिटिश साम्राज्य में, तो जो राजकुमार थे, जो तालुकदार थे, जो किसान थे, जो सिपाही थे, उन सभी को क्या कर दिया? एक साथ कर दिया। मतलब अवध का जब अंग्रेजों ने विलय कर लिया तो ये सभी लोग क्या हो गए? एक साथ हो गए। एक साथ क्यों हो गए भैया? क्यों? क्योंकि अब अंग्रेजों का अधिकार आ गया, इनकी मनमानी नहीं रही, ये अपनी स्वेच्छा से काम नहीं कर सकते थे, ये स्वतंत्र नहीं रह पा रहे थे, इसलिए इन सभी ने भैया अंग्रेजों का विरोध करने के लिए एक साथ होना निश्चय किया। फिरंगी राज के आगमन को एक दुनिया की समाप्ति के रूप में देखा गया, मतलब अवध की समाप्ति के रूप में देखा गया। अठारह सौ छप्पन में अवध के अधिग्रहण के पश्चात भैया वहां पर कौन सी व्यवस्था लागू कर दी गई थी? स्थायी बंदोबस्त लागू कर दिया गया था। समझ रहे हो? मतलब अवध जो रियासत थी भैया, इस अवध के ऊपर नवाब था अवध का वाजिद अली शाह। अवध का क्या हो गया? विलय कर लिया लॉर्ड डलहौजी ने राज्य हड़प नीति या गोद निषेध प्रथा के तहत। अब उससे क्या हुआ, वहां के जो जमींदार, तालुकदार, अपने जो किसान थे, राजकुमार थे, वो सभी क्या हो गए? एक हो गए। किन के खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ। क्यों? क्योंकि अवध की जो स्वतंत्र रियासत थी उसका अस्तित्व समाप्त हो चुका था। इसके अलावा नवाब के हटते ही भी या जो अवध के विभिन्न कलाकार वगैरह थे, जो सरकारी कर्मचारी वगैरह थे, उनकी रोजी रोटी भी क्या हो गई थी, एक प्रकार से जाती रही। मतलब वो सब जो थे वो अवध के नवाब पर डिपेंड कर रहे थे। अब अंग्रेजों का राज आ गया तो वो भी एक प्रकार से सब क्या हो गए, चौपट हो गए। और अंग्रेजों ने भैया अवध का विलय करने के पश्चात या अधिग्रहण करने के पश्चात वहां पर कौन सी व्यवस्था लागू कर दी? स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू कर दी, जो सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू की गई थी भैया। ठीक है, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू कर दी गई। और इस स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था में भैया जो बिचौलिए होते थे वो कौन होते थे? तालुकदार होते थे। अब ये तालुकदार किसको बोलते भैया? तालुकदार जो है भैया वो बड़े पैसे वाले लोग होते हैं। आपको पहले मेरा बताया हुआ है, जो जमींदार होते हैं ना, इन जमींदारों से बड़े होते हैं कौन? तालुकदार। मतलब ये भूमि के मालिक नहीं होते, लेकिन भूमि पर एक प्रकार से इनका मालिकाना हक होता है। स्वयं ये मालिक नहीं होते, इनका हक होता है। ये ही किसानों से भू राजस्व ग्रहण करते थे। ठीक है, और इनके नीचे होते हैं भैया फिर जमींदार। आगे देखो, तालुकदारों के पास अधिग्रहण से पहले सड़सठ प्रतिशत गांव थे। मतलब अवध जो रियासत थी ना, उस अवध रियासत के सड़सठ प्रतिशत गांव जो है वो किसके पास थे? तालुकदारों के पास थे। इसका मतलब तालुकदार जो है वो उस समय एक प्रकार से ऐशो आराम की जिंदगी जीते थे।
ये जमींदार जो होते तालुकदार से छोटे होते हैं, यहाँ ध्यान रखना है इसको थोड़ा सा। अब यहाँ पर क्या हुआ, सड़सठ परसेंट गाँव थे, लेकिन जैसे ही बंदोबस्त लागू हुआ, मतलब जैसे ही बंदोबस्त लागू हुआ, कौन सा बंदोबस्त? स्थायी बंदोबस्त। स्थायी बंदोबस्त लागू होते ही इनके पास में गांवों की संख्या कितनी रह गई? मात्र अड़तीस प्रतिशत रह गई। समझ गए? तो इसकी वजह से तालुकदार जो है वो भी किससे नाराज हो गए? अंग्रेजों से नाराज हो गए। तालुकदार नाराज हो गए तो जमींदार तो वैसे ही होंगे, किसान जम, किसान जो है वो भी नाराज हो गए। तो ये सभी लोग जो है वो क्या हो गए? एक हो गए। अंग्रेजों ने जमीन तालुकदारों से लेकर वास्तविक मालिक को सौंप दी। अब ये स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था थी ना भैया, इसमें अंग्रेजों ने क्या किया, तालुकदारों के पास में जमीन जो थी, पहले भैया अपने जमींदारी व्यवस्था थी, ठीक है, उसके बाद में आगे थी स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था। तो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था में क्या किया, किसानों के साथ में ही सीधा समझौता किया गया। तो अब जो तालुकदारों के पास में जमीन थी वह तालुकदारों से लेकर किनको सौंप दी? वास्तविक मालिक को, मतलब किसान को सौंप दी। क्योंकि अंग्रेजों का मानना था कि इससे राजस्व में क्या होगी, वृद्धि होगी, परंतु वास्तव में ऐसा नहीं हुआ। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था अंग्रेजों ने लागू की तो अंग्रेजों को लगा कि इससे हमें कंपनी को फायदा होगा, मुनाफा होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो अब भैया यहाँ पर देखो क्वेश्चन क्या आता है, क्वेश्चन क्या पूछते हैं, इतना मैंने पढ़ा दिया। अब कई स्टूडेंट कहते हैं कि गुरुजी थे पढ़ाओ तो समझ में आवे, लेकिन आंसर क्या देवा। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या आएगा, क्वेश्चन आएगा कि लॉर्ड डलहौजी की अवध के अधिग्रहण की नीति से अवध में किस प्रकार से असंतोष पैदा हुआ। या क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ है कि अवध में विद्रोह इतना व्यापक क्यों था कि किसान, तालुकदार और जमींदार जो है वो उसमें शामिल हुए। मतलब अवध में ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से किसान, तालुकदार, जमींदार सभी शामिल हो गए। तो ये स्टोरी अपने को करनी है, क्लियर है। अब सेकंड बात करते हैं भैया, तालुकदारों से सत्ता छीनने का परिणाम। देखो यहाँ पर अपने क्या पढ़ा, कौन सी व्यवस्था आ गई, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था आ गई। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से क्या हुआ, तालुकदारों के पास में जो सत्ता थी, जो जमीन थी, वह उनसे क्या कर ली गई, छीन ली गई। तो अब यहाँ पर बात करेंगे उसका क्या परिणाम निकला या सामाजिक व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा। तो भैया देखो सबसे पहले बात तो क्या है, अपने किसानों और तालुकदारों के मध्य जो संबंध थे वो कैसे हो गए, अस्त व्यस्त हो गए। इनके मध्य संबंध जो थे वो कैसे हो गए, अस्त व्यस्त हो गए। एक प्रकार से संबंध जो थे इनके मध्य वो डगमगा गए। क्यों? क्योंकि किसान जो है वो किसको राजस्व देते थे, तालुकदार को देते थे, और तालुकदार जो है वो भी अपने किसानों के लिए एक प्रकार से क्या थे, उनको मुसीबत के समय उनकी मदद भी करते थे, उनका हालांकि शोषण भी करते थे। तो वो एक प्रकार से सारा जो सिस्टम था वो चरमरा गया, एक प्रकार से जो ढांचा था वो अस्त व्यस्त हो गया। अब ना कोई तालुकदार से लेन देन है, ना कोई किसान से लेन देन है, सीधा राजस्व जो है वो कहाँ जा रहा है, अंग्रेजों को जा रहा है। तो इस प्रकार से जो संबंध है वो क्या हो गए, अस्त व्यस्त हो गए। तथा अंग्रेजों के आगमन से पहले तालुकदार ही क्या करते थे भैया, किसानों का शोषण भी करते थे और सहायता भी करते थे। देखो तालुकदार थे भैया, ये क्या करते थे, अंग्रेजों से तालुकदार जो है यही किसानों का शोषण भी करते थे और मुसीबत के समय जो तालुकदार होते थे वो किसानों की सहायता भी करते थे। हालाँकि सभी तालुकदार एक जैसे नहीं थे। शोषण कब करते थे? जब कोई किसान मान लो राजस्व जमा नहीं करा रहे तो उसका शोषण भी किया था। कई किसान ऐसे होते थे जानबूझकर जमा भी नहीं कराते थे और तालुकदार जो होते थे वो कई बार किसानों की क्या करते थे, सहायता भी करते थे। विपत्ति के समय, विपदा के समय उनकी क्या करते थे, सहायता भी करते थे। तो ये शोषण और सहायता करते थे, लेकिन सत्ता छीनने के बाद में भैया इनके संबंध कैसे हो गए, अस्त व्यस्त हो गए। तालुकदार जनता में दयालु अभिभावक की भूमिका अदा करते थे। मतलब एक दयालुपन जो किसानों के प्रति दिखाते थे वो कौन दिखाते थे, तालुकदार ही दिखाते थे। लेकिन तालुकदारों से जब सत्ता छीन गई तो इस प्रकार का कोई दयालु अभिभावक नहीं रहा जो किसानों के बारे में पूछ सके, किसानों के बारे में सोच सके, किसानों के शोषण के ऊपर, किसानों की एक प्रकार से परिस्थिति के ऊपर जो प्रकाश डाल सके, ऐसा कोई नहीं रहा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अवध में क्रांति का नेतृत्व है। देखो भैया, अब अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था, क्रांति हुई थी, उस क्रांति में अवध में भी विद्रोह जो हुआ था, अवध में विद्रोह किसने किया था? बेगम हजरत महल ने किया था। अब यहाँ पे ध्यान रखना, ये बेगम हजरत महल कौन है? ये जो अवध का नवाब था ना, वाजिद अली शाह है, उसकी विधवा थी भैया। वाजिद अली शाह की बेगम, बेगम थी ये, सॉरी विधवा नहीं बेगम थी ये, ठीक है। और इसका बेटा कौन था? बिरजिस कादिर, इसकी ये संरक्षिका थी, ठीक है। तो अवध में जब क्रांति हुई तो उसका नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल ने किया था। लेकिन बेगम हजरत महल का साथ देने वाले जो 90% लोग थे वो कौन थे भैया? तालुकदार और किसान ही थे। तो यहां पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि तालुकदारों ने से सत्ता छीनने का परिणाम या सामाजिक व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा, तो ये आपको करना है। अब बात करते हैं भैया, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो विद्रोही थे वो क्या चाहते थे, उनकी मांग क्या थी, उनकी सोच क्या थी, उनकी घोषणाएं क्या थी। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें उनकी क्या सोच थी। देखो भैया, अंग्रेज विद्रोहियों को, जो अपने अंग्रेज थे वो विद्रोही को क्या कहते थे? स्वार्थी मानते, बर्बर मानते, जंगली मानते, असभ्य व्यक्तियों का झुंड मानते थे। मतलब अंग्रेजों का मानना था कि जो विद्रोह करे ना वो तो बर्बर लोग है, जंगली लोग है, असभ्य लोग है, आदिम लोग है, उन्हीं का ये झुंड है और कुछ भी नहीं है। विद्रोह में ज्यादातर भैया कौन थे? सिपाही और आम लोग थे। जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था भैया, उन विद्रोह में भाग लेने वाले 90% लोग जो है वो कौन थे? या तो सिपाही थे या आम जनता थी। अब इनकी कुछ घोषणाएं थी, इनकी कुछ मांग थी, उनकी कुछ एक प्रकार से संकल्प थे, वो कौन कौन से हैं, तो उनकी चर्चा करते हैं भैया। पहली घोषणा तो इन्होंने क्या की, इनके द्वारा भैया ब्रिटिश शासन का क्या किया जाता था, विरोध किया जाता था और साथ ही साथ में ब्रिटिश शासन की क्या की जाती थी, आलोचना की जाती थी। किनके द्वारा? जो विद्रोही थे। विद्रोही ब्रिटिश शासन का विरोध भी करते और इनकी क्या करते थे, आलोचना भी करते थे, इनकी बुराई भी करते, इनकी चुगली भी करते थे कि अंग्रेज अच्छे नहीं है। इसके अलावा यह देशी रियासतों पर अधिकार करने के कारण अंग्रेजों पर क्या नहीं किया जाता, विश्वास नहीं किया जाता था। विद्रोही जो थे उन्होंने ये कहा कि अंग्रेज जो है वो देशी रियासतों को हड़प रहे, इसलिए इस पर विश्वास नहीं किया जाना चाहिए। अंग्रेज जो है वो बड़े घटिया किस्म के लोग हैं। इस प्रकार की घोषणाएं की। तीसरा भैया, विदेशी व्यापार ने कुटीर उद्योगों का पूर्ण रूप से क्या कर दिया, विनाश कर दिया। विद्रोहियों ने कहा कि जो विदेशी व्यापार है, अंग्रेज जो विदेशों के साथ में व्यापार करे, उस विदेशी व्यापार से जो भारत का कुटीर उद्योग है, जो कुटीर धंधे हैं, कुटीर उद्योग धंधे हैं, वो क्या हो गए हैं, चौपट हो गए हैं। इसके अलावा यह जो भू राजस्व व्यवस्था ने जमींदारों को उनकी जमीन से क्या कर दिया, बेदखल कर दिया। भू राजस्व व्यवस्था, पहले भी यह जमींदारी व्यवस्था थी। जमींदारी व्यवस्था में सब कुछ मालिक जो होता था वो कौन होता था, जमींदारी होता था। लेकिन बाद में कौन सी आ गई, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था आ गई। तो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था आने से क्या हुआ, जमींदारों को उनकी जमीन से क्या कर दिया, बेदखल कर दिया। इसके अलावा भैया अंग्रेज हिंदू और मुस्लिम धर्म को क्या करने में लगे हुए थे, भ्रष्ट करने में लगे हुए थे। विद्रोही ने कहा कि अंग्रेज हमारा हित नहीं चाहते, ये तो हिंदू और मुसलमान दोनों का बुरा चाहते, हिंदू और मुसलमान दोनों का धर्म ये भ्रष्ट करना चाहते। क्यों? क्योंकि मैंने देखो आपको फर्स्ट क्लास में बताया होगा कि जो एनफील्ड राइफल होती थी उसमें जो कारतूस लगा होता था उसमें गाय और सुअर की चर्बी मिलाई जाती थी। तो हिंदुओं के लिए गाय और मुसलमानों के लिए सुअर दोनों ही इनका मांस नहीं खाते। तो विद्रोहियों ने कहा कि ये हिंदू और मुस्लिम दोनों का जो है वो धर्म क्या करना चाहते हैं, भ्रष्ट करना चाहते हैं और भारत में कौन से धर्म का प्रचार प्रसार करना चाहते हैं, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना चाहते हैं। इसके अलावा इन्होंने घोषणा की कि विद्रोही जो है वो वैकल्पिक सत्ता की तलाश में थे। अब जो विद्रोह कर रहे थे भैया वो एक वैकल्पिक सत्ता चाहते थे। वैकल्पिक सत्ता का मतलब मतलब अंग्रेजों को यहां से हटा दिया जाए, अंग्रेजों के स्थान पर किसी अन्य की सत्ता कायम की जाए। इसके अलावा भैया शहर के सम्राट वर्ग को अपमानित किया था। विद्रोही जो होते थे भैया शहर के सम्राट वर्ग, सम्राट वर्ग का मतलब जो अमीर है, जमींदार है, पैसे वाले हैं, धनी लोग हैं, जो अंग्रेजों का पक्ष ले रहे हैं, तो विद्रोही जो है वो क्या करते थे भैया, उनका क्या करते थे, अपमान करते थे, उनको बेइज्जत करते थे। इसके अलावा यह एकता बनाए रखने के लिए समाज के सभी तबकों का आह्वान किया जाता था। सारी घोषणाएं मुस्लिम राजकुमारों या नवाबों के नाम से की जाती और हिंदुओं की भावना का भी क्या रखा जाता था, ख्याल रखा जाता था। ये इस प्रकार की भैया अपने आठ दस घोषणाएं जो है वो विद्रोहियों के द्वारा की गई। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन आता है वो सुनना।
विद्रोही क्या चाहते थे या विद्रोही की प्रमुख घोषणाएं कौन कौन सी थी। मतलब अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें जिन विद्रोहियों ने भाग लिया था उनकी प्रमुख घोषणाएं या मांग जो थी वो कौन कौन सी थी। इस प्रकार का क्वेश्चन आता है अपने दो या चार नंबर का, ठीक है। अब यह अंतिम पॉइंट एक और देख लेते हैं, दमन या विद्रोह को कुचलने के लिए किए गए उपाय। हालांकि जगह नहीं बची है इसलिए मैंने सोचा है ऐसे ही आपको ये टॉपिक करवा दूं। दमन मतलब अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था भैया, इस विद्रोह को दबाने के लिए, इस विद्रोह को कुचलने के लिए, इस विद्रोह को समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने कौन कौन से उपाय किए। तो भैया पहला उपाय जो किया था अंग्रेजों ने वो किया था मार्शल लॉ। मार्शल लॉ तथा मुकदमे। मतलब जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय भैया अंग्रेजों ने क्या किया, उत्तरी भारत का जो क्षेत्र था वहां पर मार्शल लॉ लागू कर दिया तथा जो भी विद्रोही थे उन विद्रोहियों के ऊपर मुकदमे दर्ज किए गए। दूसरा उपाय किया था सैनिक कार्रवाई। सैनिक कार्रवाई मतलब जो भी विद्रोह में भाग लेते थे उनके ऊपर क्या की जाती थी, कार्रवाई की जाती। तीसरा अपने जागीरें जब्त। जागीरें जब्त किनकी, जो जागीरदार होते थे, जमींदार होते थे, साहूकार होते थे, उन जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लिया था उन सभी की जागीरें क्या कर ली गई, जब्त कर ली गई। इसके अलावा या चौथा अपने कह सकते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा आम जनता पर अत्याचार की गई। अब आम जनता पर अत्याचार किन पर भैया, आम जनता में भी मेन महिलाओं और बच्चों पर अत्याचार किया। क्यों किया? क्योंकि अंग्रेज जो थे भैया, अंग्रेजों को पता था कि इन्हीं महिलाओं के पति या इन्हीं बच्चों के पिता या भाई क्या कर रहे, विद्रोह कर रहे। अगर महिलाओं और बच्चों पर अत्याचार किया जाएगा तो वे विद्रोह नहीं करेंगे। इस प्रकार से आम जनता पर अत्याचार किया गया। इसके अलावा भैया नए नए और भी कई कानूनों का निर्माण किया गया और इस प्रकार से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का क्या कर दिया गया, दमन कर दिया गया। ठीक है, ये सारी चीजें मैं आपको लिखा दूंगा। अब आप हेडिंग लगाओ, फिरंगी राज का आना और एक दुनिया का खात्मा, और इसके नीचे एक क्वेश्चन भी लिख लो भैया। क्वेश्चन लिखो, अवध में विद्रोह इतना व्यापक क्यों था? अवध में विद्रोह इतना व्यापक क्यों था? किसान, तालुकदार और जमींदार उसमें क्यों सम्मिलित हुए? या इसी में अथवा भी लिख लो भैया, एक क्वेश्चन और लिख लो, सारे का आंसर एक ही होगा। ठीक है, एक क्वेश्चन और लिख लो, लॉर्ड डलहौजी की अधिग्रहण नीति ने अवध के लोगों में असंतोष किस प्रकार पैदा किया था, स्पष्ट कीजिए। मतलब ये हेडिंग और दो क्वेश्चन मैं आपको लिखा चुका हूं, इनका आंसर एक ही है, थोड़ा सा स्पीड से लिखना है भैया। लिखो, कुशासन के आधार पर अठारह सौ छप्पन में अवध को ब्रिटिश राज्य में मिलाकर नवाब नवाब वाजिद अली शाह को निष्कासित कर दिया।
नवाब को निष्कासित करने से अवध की जनता में रोष व्याप्त हो गया, क्योंकि नवाब के हटने से विभिन्न कलाकारों तथा अनेक सरकारी कर्मचारियों की रोजी रोटी जाती रही। अंग्रेजों ने तालुकदारों की सेनाएं भंग कर दी तथा अधिकांश दुर्ग ध्वस्त कर दिए। इस प्रकार लगभग बारह हजार सिपाही बेरोजगार हो गए। सिपाही कौन? ये तालुकदार होते थे भैया, इनके पास में सिपाही होते थे, तो वो सिपाही क्या हो गए? बेरोजगार हो गए। ठीक है, बेरोजगार हो गए। अतः सभी ने विद्रोह में बढ़ चढ़कर भाग लिया, जिससे विद्रोह एक व्यापक जन आंदोलन बन गया। पैराग्राफ चेंज करके लिखो, अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अवध के अधिग्रहण के पश्चात वहां स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू की गई। इस व्यवस्था में तालुकदार बिचौलिए थे, जिनके पास जमीन का मालिकाना अधिकार नहीं था। उन्होंने शक्ति तथा धोखाधड़ी के माध्यम से अपना प्रभुत्व स्थापित कर रखा था। तालुकदारों के पास अंग्रेजों के आने से पहले अवध के सड़सठ प्रतिशत गांव थे, लेकिन स्थायी बंदोबस्त लागू होने के बाद यह संख्या घटकर अड़तीस प्रतिशत रह गई। अड़तीस प्रतिशत रह गई। अड़तीस प्रतिशत रह गई। आगे लिखो, अंग्रेजों ने जमीन, अंग्रेजों ने जमीन तालुकदारों से वापस लेकर वास्तविक मालिक को सौंप दी, वास्तविक मालिक को सौंप दी, जिससे तालुकदारों की सत्ता जाती रही, तालुकदारों की सत्ता जाती रही। उपरोक्त, उपरोक्त वजह से तालुकदार, किसान और जमींदार विद्रोह में शामिल हुए। नेक्स्ट हेडिंग लगाओ भैया, तालुकदारों से सत्ता छीनने का परिणाम ओब्लिक सामाजिक व्यवस्था पर प्रभाव। और इसमें लिखो, लिखो भैया, अवध के तालुकदारों की सत्ता छीनने से एक संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था भंग हो गई। निष्ठा और संरक्षण के जिन बंधनों से किसान और तालुकदार बंधे हुए थे, वे अस्त व्यस्त हो गए। अंग्रेजों से पहले तालुकदार ही जनता का उत्पीड़न करते थे, परंतु साथ ही साथ में तालुकदार दयालु होने की छवि भी रखते थे। वे किसानों से तरह तरह से पैसा वसूलते थे, परंतु बुरे वक्त में किसानों की सहायता भी करते। अतः ब्रिटिश राज में किसान मनमानी राजस्व वसूली एवं गैर लचीली राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत बुरी तरह से पिस गए। अब इस बात की कोई गारंटी नहीं थी कि सरकार कठिन समय में अथवा फसल खराब होने पर राजस्व की मांग में कोई कमी करेगी। न ही किसानों को इस बात की कोई आशा थी कि तीज त्योहार पर कोई छूट या सहायता मिल पाएगी, जो पहले तालुकदारों से प्राप्त हो जाया करती थी। इस प्रकार तालुकदारों की सत्ता छीनने से सामाजिक व्यवस्था पर विपरीत प्रभाव पड़ा। हेडिंग लगाओ भैया, विद्रोही क्या चाहते थे? विद्रोही क्या चाहते थे? लिखो इसमें, अंग्रेज विद्रोहियों को स्वार्थी तथा बर्बर व्यक्तियों का एक झुंड मानते थे। विद्रोहियों को कुचलने का एक कारण यह भी था कि उनकी आवाज़ को पूर्णतः दबा दिया जाए। इस कारण से अपने विचारों का प्रसार तथा व्यक्तियों को विद्रोह में सम्मिलित करने के लिए विद्रोहियों द्वारा कुछ घोषणाएं तथा विज्ञापन दिए गए जो इस प्रकार है। फिर इसमें नंबर एक लगा के लिखो भैया, इस प्रकार से मैंने लिखा ना, एक नंबर लगा के लिखो। घोषणाओं में ब्रिटिश शासन से संबंधित प्रत्येक तत्व का विरोध किया जाता था।
नंबर दो, देशी रियासतों पर अधिकार करने पर अंग्रेज़ों की कड़ी आलोचना की जाती। नंबर तीन, विद्रोहियों के नेताओं का मानना था कि अंग्रेज़ों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं किया जा सकता। नंबर चार, विदेशी व्यापार ने कुटीर उद्योगों का पूर्ण रूप से विनाश कर दिया है। दस मिनट और लाख। नेक्स्ट, कभी कभी विद्रोही शहर के सम्राट वर्ग को जानबूझकर अपमानित करते। नेक्स्ट, गाँव में विद्रोहियों ने सूदखोरों के बही खाते को आग के हवाले कर दिया तथा उनके घर नष्ट कर दिए। नेक्स्ट, अंग्रेज हिंदू मुसलमानों के धर्म को भ्रष्ट करने में लगे हुए हैं। नेक्स्ट, अंग्रेज भारतीयों को ईसाई बनाने पर जोर दे रहे थे। नेक्स्ट, विद्रोही एक वैकल्पिक सत्ता की तलाश में थे। नेक्स्ट, एकता बनाए रखने के लिए समाज के सभी तबकों का आह्वान किया जाता तथा सारी घोषणाएँ मुस्लिम राजकुमारों या नवाबों के नाम से की जाती तथा साथ ही हिंदुओं की भावनाओं का ख्याल रखा जाता। अब हेडिंग लगाओ भैया, दमन या विद्रोह को कुचलने के लिए किए गए उपाय, और इसमें लिखो फटाफट दो चार लाइन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को कुचलने के लिए अंग्रेजों ने निम्नलिखित उपाय किए। नंबर एक, मार्शल लॉ तथा मुकदमे। इसमें लिख लो दो तीन लाइनें। मई जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में न केवल संपूर्ण उत्तरी भारत में मार्शल लॉ लागू कर दिया गया, अपितु फौजी अफसरों तथा आम अंग्रेजों को भी ऐसे हिंदुस्तानियों पर मुकदमा चलाने तथा उनको दंड देने का अधिकार दिया गया जिन पर विद्रोह में शामिल होने का संदेह हो। नंबर दो, सैनिक कार्रवाई। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों ने अत्यंत ही बर्बरतापूर्ण सैनिक कार्रवाई की। दिल्ली में बहादुर शाह के उत्तराधिकारियों को बेरहमी से मार दिया गया। नंबर तीन हेडिंग लगाओ, जागीरें जब्त करना। अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में भाग लेने वाले विद्रोही जागीरदारों एवं तालुकदारों की जागीरें जब्त कर ली। नंबर चार हेडिंग लगाओ, आम जनता पर अत्याचार करना। लिखो इसमें, अंग्रेजों ने अठारह सत्तावन के विद्रोह को कुचलने के लिए आम जनता विशेषकर महिलाओं एवं बच्चों पर अमानवीय अत्याचार किए। नंबर पाँच हेडिंग लगाओ, नए नए कानूनों का निर्माण। इसमें लिखो, अंग्रेजी शासन ने विद्रोह को कुचलने के लिए नए नए कानूनों का निर्माण किया, जिनके तहत भारतीय जनता को बेवजह परेशान किया गया। तो ये थी भैया अपने आज की क्लास। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। That's all.